हेलो बच्चों, हम लोगों ने दो तीन क्लासेस जो है पॉलिटी का कर लिया है, जो रिवीजन टाइप से हम लोग क्वेश्चन सीरीज चला रहे हैं इसके अंदर। अब हम लोग आगे और थोड़े से क्वेश्चंस देखते हैं जो लेवल थोड़ा उनका बढ़ा हुआ होगा, राइट। सो आज के जो क्वेश्चंस है वो हम लोग शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है आपके सामने, और दूसरी चीज़ जो है क्लास को शेयर भी करना है आप लोगों ने, ये चीज़ आपके हिस्से में ही है, ये बार बार बताने की जरूरत नहीं है कि क्लास को शेयर करना है, ये करना है, वो करना है, it's your duty, okay. So जिसको समझ आ रहे हो ठीक से वो अपनी ड्यूटी को अच्छे से निभाए, ओके। सो आज का जो पहला क्वेश्चन है वो आपका, राष्ट्रपति का अध्यादेश कितनी अवधि के लिए लागू रहता है? आपको पता है राष्ट्रपति अध्यादेश जारी करता है, कब करता है? अध्यादेश क्या होता है कि लोकसभा और राज्यसभा कोई भी विधेयक लेकर आती है, उसको पास करती है, उसके बाद राष्ट्रपति उस पर हस्ताक्षर करता है और उसके बाद वो कानून बनता है, और कानून लागू हो सकता है, विधेयक नहीं हो सकता है। तो इसी तरह से जब लोकसभा और राज्यसभा का सत्र नहीं चल रहा है, ऐसे समय में अगर कोई भी ऐसा हमें लगे कि कानून बनाना अनिवार्य है, तो ऐसी स्थिति में जब राष्ट्रपति ये काम करता है तो वो अध्यादेश होता है। आर्टिकल 123 के तहत जो है राष्ट्रपति को अध्यादेश लाने की शक्ति है, ठीक है ना, आर्टिकल 123 के तहत। और एक वर्ष के अंदर जो है कम से कम दो सत्र जो है अनिवार्य है। संसद के तीन सत्र बैठते हैं ना, जैसे बजट सत्र हो गया, फिर मानसून सत्र हो गया, फिर शीतकालीन सत्र हो गया, लेकिन दो सत्र अनिवार्य है एक वर्ष के दौरान, ठीक है ना। और इनके बीच में अधिकतम गैप जो है छह महीने से ज्यादा का नहीं होना चाहिए। तो अध्यादेश सपोज करो कि जिस दिन बजट सत्र जो है अंत हुआ उसी दिन अध्यादेश लाना पड़ गया, शाम को या नेक्स्ट डे लाना पड़ गया, और दोबारा से कब होगा, छह महीने के अंदर होना ही होना चाहिए। तो वो छह महीने का गैप तक ही जो अधिकतम अध्यादेश रह सकता है। इसके बाद जैसे ही सत्र बैठेगा संसद का या लोकसभा राज्यसभा का, तो उसके बाद छह सप्ताह का टाइम और दिया जाता है, छह वीक जो समय और मिलता है उनको कि उस पर किसी भी प्रकार से बातचीत करे, डिस्कस करे और उसके बाद पारित करती है तो ठीक है, अदरवाइज अध्यादेश समाप्त हो जाता है। तो वैसे छः महीने और छः सप्ताह का अधिकतम समय होता है, लेकिन क्वेश्चन के अंदर स्टेटमेंट में आपका ऑप्शन में दिया हुआ है तीन महीना, छः महीना, नौ महीने अनिश्चित काल, तो आंसर क्या हो जाएगा, छः महीने। तो राष्ट्रपति अध्यादेश कौन से आर्टिकल के तहत ला सकता है, 123 के तहत ला सकता है। अनुच्छेद 123 जो है उसके तहत लाया जा सकता है राष्ट्रपति के द्वारा अध्यादेश, करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, भारत सरकार का संवैधानिक अध्यक्ष कौन है? तो who is the constitutional head of government या who is the constitutional head of central government, तो कौन है संवैधानिक अध्यक्ष? तो संवैधानिक अध्यक्ष है आपका राष्ट्रपति। राष्ट्रपति संवैधानिक प्रमुख है, कार्यकारी प्रमुख है। आर्टिकल बावन में जो है राष्ट्रपति के पद का उल्लेख है, भारत का एक राष्ट्रपति होगा। आर्टिकल तिरपन के अनुसार जो है राष्ट्रपति देश का कार्यकारी प्रमुख होगा। सभी जो भारत सरकार के सभी कार्य है राष्ट्रपति के नाम से होता है। तो संवैधानिक अध्यक्ष जो है भारत का कौन है, राष्ट्रपति है। ये बात आपको ध्यान रखनी है, भारत सरकार का संवैधानिक अध्यक्ष राष्ट्रपति। और राज्य सरकार का संवैधानिक अध्यक्ष पूछे तो राज्यपाल होता है। क्लियर है? तो ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
दूसरा, निम्नलिखित में से कौन अपना पद राष्ट्रपति की संतुष्टि के दौरान धारण करता है? तो राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत एक तरह से कौन अपना पद धारण करता है, यह बात पूछिए आपसे। प्रधानमंत्री, राज्यपाल या फिर चुनाव आयुक्त या लोकसभा का अध्यक्ष, कौन करता है? तो राज्यपाल जो है राज्यों के अंदर नियुक्त किया जाता है राष्ट्रपति के द्वारा, और राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद के कार्य जो है सलाह से ही कार्य करता है, आपको पता ही है। तो राष्ट्रपति जो है राज्यपाल को जो है आपका नियुक्त किया जाता है राज्यों के अंदर, और किसी वक्त जो है राष्ट्रपति को राज्यपाल द्वारा हटाया भी जा सकता है। तो राष्ट्रपति की संतुष्टि तक कौन पद धारण करता है? राज्यपाल। ये बात ध्यान रखना है। लेकिन प्रधानमंत्री जो है लोकसभा में जब तक बहुमत है तब तक नहीं हटाया जा सकता है। ओके, चुनाव आयुक्त जो है, चुनाव आयुक्त को भी ऐसे नहीं हटाया जा सकता है, उसके लिए जो है अलग से पूरा का पूरा प्रोसीजर है। हटाता राष्ट्रपति हालांकि इसको भी, लेकिन पूरा का पूरा प्रोसीजर है, ठीक है ना। तो इसके अंदर राज्यपाल जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के उपराष्ट्रपति का चुनाव किया जाता है। उपराष्ट्रपति का चुनाव कौन करता है? संसद के सदस्यों द्वारा, राज्यसभा के सदस्यों द्वारा, संसद के निर्वाचित सदस्यों द्वारा, संसद और राज्य विधानमंडलों के सदस्यों द्वारा। क्या करेक्ट आंसर है? उपराष्ट्रपति पूछा है, राष्ट्रपति नहीं है, पहली बात तो ये ध्यान में रखनी है। तो उपराष्ट्रपति के लिए कौन कौन जो चुनाव में भाग लेगा? तो उपराष्ट्रपति के चुनाव में संसद के जो है सदस्य भाग लेंगे। कौन कौन से? निर्वाचित और मनोनीत दोनों या केवल निर्वाचित? तो निर्वाचित और मनोनीत दोनों जो है उपराष्ट्रपति के चुनाव में भाग लेते हैं, लेकिन राष्ट्रपति के चुनाव में जो है संसद के ओनली निर्वाचित भाग लेते हैं और विधानसभा के भी भाग लेते हैं, वहां पर विधानसभा के निर्वाचित मनोनीत सदस्य भाग नहीं लेते हैं, लेकिन यहां पर ओनली संसद, विधानसभा के नहीं लेते हैं उपराष्ट्रपति के चुनाव में। तो ये बात आपको ध्यान रखना है, ठीक है ना। तो उपराष्ट्रपति का संसद के सदस्यों द्वारा। अभी वर्तमान में भारत के तेरहवें उपराष्ट्रपति कौन है? एम वेंकैया नायडू। ये बात भी आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। तो ये इसका करेक्ट आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के उपराष्ट्रपति के निर्वाचन के संबंध में कोई विवाद उच्च न्यायालय में फाइल किया जाए, निर्वाचन आयोग को भेजा जाना चाहिए, उच्चतम न्यायालय में फाइल किया जाना किया जा सकता है, उच्चतम न्यायालय में उससे फाइल किया जाना चाहिए। तो देखिएगा, जो राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के चुनाव से संबंधित कोई भी विवाद है उसको चुनाव प्रक्रिया के दौरान नहीं कहीं भी जाया जा सकता, कहीं भी फाइल नहीं। चुनाव प्रक्रिया समाप्त होने के बाद जो है उसको केवल और केवल सुप्रीम कोर्ट में ही चैलेंज किया जा सकता है, ठीक है ना। राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों के चुनाव से संबंधित किसी को कोई समस्या है, बोल रहा है कि ये गलत हो रहा है, तो उससे संबंधित जो विवाद है उसको केवल और केवल कहां, only in supreme court, high courts में नहीं हो सकता। ये बात आपको ध्यान रखनी है। ये एक तरह से मूल अधिकारिता की तरह है सुप्रीम कोर्ट की, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। तो उच्चतम न्यायालय में उसे फाइल किया जाना चाहिए, डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। उच्चतम न्यायालय में यानी सुप्रीम कोर्ट में फाइल किया जाना चाहिए। तो ऐसे क्वेश्चंस को ध्यान में रख के और आपको आंसर देना होता है, ठीक है ना। तो ये आपका डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के भारत के राष्ट्रपति को उनके कार्यकाल की समाप्ति से पूर्व महाभियोग करने के लिए किसकी अनुशंसा अनिवार्य है? यानी भारत का राष्ट्रपति का कार्यकाल होता है पांच वर्ष का, लेकिन कार्यकाल से पहले भी अगर इस्तीफा देना चाहे तो उपराष्ट्रपति को दे सकते हैं। बट अगर लगता है कि उन्होंने कुछ गलत किया है, गलत में क्या है, संविधान का उल्लंघन, केवल संविधान का उल्लंघन किए जाने पर ही राष्ट्रपति को महाभियोग, राष्ट्रपति के खिलाफ महाभियोग लाया जा सकता है। महाभियोग जो है वो आर्टिकल एक सौ इकसठ के तहत एक प्रक्रिया है पूरी की पूरी, जिसके तहत जो है राष्ट्रपति को उसके पद से हटाया जा सकता है। आर्टिकल 61 के तहत ये प्रक्रिया है, इसके तहत जो है राष्ट्रपति को उसके पद से हटाया जा सकता है। ये वाला प्रावधान जो है महाभियोग का, वो हम लोगों ने कहां से लिया हुआ है, यूएसए से। अंग्रेजी में बोलते हैं इंपीचमेंट, ठीक है। तो इसके तहत जो है महाभियोग जो है किसकी अनुशंसा अनिवार्य है, तो संसद के दोनों सदन जो है उनकी अनुशंसा अनिवार्य है, उसके बाद ही लाया जा सकता है, उसके बाद ही जो है हटाया जा सकता है। जैसे पहले प्रस्ताव लाया जाएगा लोकसभा या राज्यसभा, तो दोनों में से किसी में भी लाया जा सकता है, लोकसभा में भी राज्यसभा में, लेकिन एक बटा चार सदस्यों के हस्ताक्षर होने चाहिए उस पर जो प्रस्ताव जिस भी सदन में लाया जाएगा। उसके बाद जो है अगर प्रस्ताव दोनों सदनों के द्वारा पारित कर दिया जाता है किस बहुमत के साथ, कुल सदस्य संख्या के दो तिहाई बहुमत के साथ, यानी 545 है लोकसभा में तो लोकसभा में 545 का दो तिहाई बहुमत, राज्यसभा में 245 का दो तिहाई बहुमत, अगर उससे पारित हो जाता है प्रस्ताव तो राष्ट्रपति अपने पद से हट जाता है, यानी महाभियोग कंप्लीट हो जाता है। अभी तक तो किसी भी राष्ट्रपति के खिलाफ महाभियोग प्रस्ताव नहीं लाया गया है, ना ही किसी को हटाया गया है। तो इसका डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आपका कि भारत के उपराष्ट्रपति, भारत के उपराष्ट्रपति किसके, उपराष्ट्रपति पर महाभियोग किसके द्वारा लगाया जा सकता है? भारत के उपराष्ट्रपति पर, वहां पर क्या था, राष्ट्रपति। तो एक बात ध्यान रखना है, राष्ट्रपति को हटाने का प्रस्ताव संसद के किसी भी सदन में लाया जा सकता है, लोकसभा में भी राज्यसभा में। लेकिन उपराष्ट्रपति के संदर्भ में केवल और केवल जो अभियोग का प्रस्ताव है, अभियोग नहीं कहते उसको, एक रिमूवल, हटाने का प्रस्ताव बोला जाता है। महाभियोग वर्ड केवल जो है संविधान में राष्ट्रपति के लिए लिखा हुआ है, तो वो केवल और केवल कहां लाया जा सकता है, राज्यसभा में लाया जा सकता है। राज्यसभा की कुछ एक विशेष शक्तियां हैं, जैसे आर्टिकल 67 के तहत जो है महाभियोग का प्रस्ताव जो है राज्यसभा में लाया जा सकता है। किसका? राज्यसभा में लाया जा सकता है उपराष्ट्रपति को हटाने का प्रस्ताव। इसको महाभियोग वर्ड यूज नहीं करते हम लोग, टेक्निकली जो है कॉन्स्टिट्यूशनली अगर बात करें तो महाभियोग शब्द केवल राष्ट्रपति के लिए, इसके लिए हटाना ही यूज करते हैं। तो इस बात का ध्यान रखना है, हटाने का प्रस्ताव जो है वो राज्यसभा में ही लाया जा सकता है केवल। लेकिन कई बार जो है स्टेटमेंट में दिया होता है महाभियोगी, ये बात भी ध्यान रखना है, इतना ध्यान नहीं देते हैं वो लोग, ओके। तो राज्यसभा में लाया जा सकता है, आर्टिकल 67 के तहत ये राज्यसभा की विशेष शक्ति है, ओके। उसके बाद राज्यसभा उसको तत्कालीन बहुमत से, ये बात भी ध्यान रखना है, किस बहुमत से राज्यसभा उसको पारित करेगी, तत्कालीन बहुमत से अगर पारित कर देती है इफेक्टिव मेजोरिटी से, और लोकसभा अपनी सहमति दे देती है, सहमति मतलब साधारण बहुमत से पारित कर देती है और लोकसभा, तो उसके बाद जो है उपराष्ट्रपति पद से हट जाता है, ठीक है ना। तो ये बात ध्यान रखना आप। लेकिन प्रस्ताव केवल कहाँ लाया जा सकता है इसका, राज्यसभा में। तो ये खास बात है, इसलिए क्वेश्चन बनता है, ऐसा ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, निम्नलिखित में से कौन से भारतीय संसद के संगठक है? तो आर्टिकल 79 के अनुसार जो है संसद के तीन मुख्य अंग है, लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति। तो इसमें क्या क्या दे रखा है, राष्ट्रपति है, लोकसभा भी है, राज्यसभा भी है, तीनों ही है। तो आंसर क्या हो जाएगा, वन टू एंड थ्री, यानी डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आर्टिकल 79 के अनुसार संसद के तीन मुख्य अंग है, लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति। राष्ट्रपति ना संसद में बैठता है फिर भी संसद का मुख्य अंग है, ध्यान रखना है, ठीक है ना। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से क्या सही नहीं है, सही कहीं कौन सा नहीं है ये बताना आपको। राज्यसभा में निर्वाचन के लिए व्यक्ति की आयु 30 वर्ष अवश्य पूरी होनी चाहिए, सही बात है। राज्यसभा के लिए आयु कितनी है, 30 वर्ष होनी चाहिए, ट्रू, कोई समस्या नहीं है। फिर बोल रहा है लोकसभा में निर्वाचन के लिए व्यक्ति की आयु 25 वर्ष अवश्य पूरी होनी चाहिए। लोकसभा में अगर निर्वाचन के लिए जो है व्यक्ति की आयु 25 वर्ष अवश्य पूरी होनी चाहिए, बिल्कुल सही है, लोकसभा के लिए 25 वर्ष चाहिए। राज्य विधानसभा में निर्वाचित के लिए व्यक्ति की आयु 21 वर्ष अवश्य पूरी होनी चाहिए। राज्यसभा विधानसभा में निर्वाचित के लिए कितनी चाहिए, 25 या 30 या 21, यहां पर गड़बड़ है, यहां 21 नहीं है। तो राज्यसभा राज्य विधानसभा का सदस्य बनने के लिए चाहिए 25, लेकिन राज्य परिषद का अगर विधान परिषद का अगर सदस्य बनना है राज्य की तो उसके लिए 30 चाहिए राज्यसभा की तरह ही, ठीक है ना। ग्राम पंचायत के चुनाव में मतदान के लिए पात्र व्यक्ति की आयु 18 वर्ष अवश्य पूरी होनी चाहिए, क्या ये बात सही है? अगर कोई व्यक्ति 18 वर्ष की आयु का है तो मत डाल सकता है, चाहे फिर वो आपका ग्राम पंचायत का हो चुनाव या फिर चाहे लोकसभा का हो चाहे विधानसभा का, उससे क्या फर्क पड़ता है। तो उसके लिए 18 वर्ष ही चाहिए, मत डालने की आयु वही है। तो ये तो सही है, कोई इश्यू है ही नहीं। लेकिन गड़बड़ कहाँ है, यहाँ पर गड़बड़ है सी के अंदर, तो ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये बात सही नहीं है, बाकी सारी की सारी सही है इसकी, क्लियर है। तो ये बात आपको ध्यान रखना है, सी करेक्ट हो जाएगा। 21 वर्ष नहीं, विधानसभा में निर्वाचित होने के लिए व्यक्ति की आयु 25 वर्ष होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आपका, भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक की रिपोर्ट की समीक्षा करने वाली संसदीय समिति क्या है, कौन सी है? आकलन समिति है, प्रवर समिति है, लोकलेखा समिति है, इनमें से कोई नहीं है। तो देखिएगा संसदीय समितियां जो है उसमें तीन प्रमुख समितियां हैं, जो तीन वित्तीय समितियां जो है प्रमुख है, जैसे प्राकलन समिति हो गया, लोकलेखा समिति हो गया, सार्वजनिक उपक्रम समिति हो गया। प्राकलन समिति जो होती है उसको एस्टिमेट कमेटी कहते हैं, जो कि अधिकतम सदस्य होते हैं इन तीनों समितियों में, उसमें उसमें तीस सदस्य होते हैं और तीस के तीस लोकसभा से होते हैं। लोकलेखा समिति जो होती है पब्लिक अकाउंट कमेटी, उसमें बाईस सदस्य होते हैं, पंद्रह लोकसभा और सात राज्यसभा के होते हैं, ठीक है। इसी प्रकार से जो आपका सार्वजनिक उपक्रम पब्लिक अंडरटेकिंग कमेटी है उसके अंदर भी बाईस होते हैं, पंद्रह लोकसभा और सात राज्यसभा से होता है, ठीक है। तो इन तीनों समितियों में से एक समिति है जो कैग जो रिपोर्ट देता है उसकी समीक्षा करती है, तो वो कौन सी है ये पूछ रहा है, तो वो है लोक लेखा समिति, पब्लिक अकाउंट कमेटी। और इसीलिए जो है केग को क्या कहा जाता है? Friend and philosopher of public account committee. लोक लेखा समिति का फ्रेंड एंड फिलोसफर कहा जाता है, मित्र और दार्शनिक कहा जाता है कैग को, इसीलिए कहा जाता है क्योंकि इस रिपोर्ट को जो है कैग फिर समझा के भी आता है इसको, ठीक है, उससे जो है इसको जो है समीक्षा की जाती है और उसको समझ में नहीं आती कोई चीज़ तो हेल्प भी लेता है कैग की, राइट। तो इस तरह से चीज़ें होती है। तो लोक लेखा समिति इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से वह व्यक्ति कौन था जिसे भारत के राष्ट्रपति के रूप में निर्विरोध चुना गया? इनमें से कौन ऐसा व्यक्ति है जिसे भारत के राष्ट्रपति के रूप में निर्विरोध चुना गया, यानी अनअपोज्ड? तो 77 से 82 तक रहे थे राष्ट्रपति के पद पर नीलम संजीवा रेड्डी, नीलम संजीव रेड्डी, सी इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है ना। एकमात्र राष्ट्रपति जो अनअपोज्ड या निर्विरोध चुने गए थे वो कौन है? डॉक्टर नीलम संजीव रेड्डी है, ठीक है। ये बात आपको ध्यान रखना है, यानी किसी ने अपोज किया ही नहीं, कोई सामने खड़ा ही नहीं था, तो नो अपोज, तो निर्विरोध जो है चुने गए थे डॉक्टर नीलम संजीवा रेड्डी। सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, फैक्चुअल क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का पहला अराजनीतिक रा, आपका राष्ट्रपति कौन था? यानी पॉलिटिकली जो है ज्यादा इन्वॉल्व नहीं था, ऐसा कौन राष्ट्रपति था? अराजनीतिक राष्ट्रपति कौन था भारत का पहला? Doctor Zakir Hussain, doctor APJ Abdul Kalam, doctor S Radhakrishnan और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। कौन थे ऐसे? तो ये लोग तो आपको पता है, राधाकृष्णन, राजेंद्र प्रसाद एंड जाकिर हुसैन जो है ये सब पॉलिटिकल इन्वॉल्वमेंट में थे। लेकिन एपीजे अब्दुल, एपीजे अब्दुल कलाम जो है ये राष्ट्रपति जब बने थे तो ये इनका कोई भी पॉलिटिकल जो है इन्वॉल्वमेंट नहीं था। इन ये तो साइंटिस्ट थे, इनका काम अलग था, विज्ञान की तरफ पूरा झुकाव था। और ये जो है भारत में एक तरह से साइंस को किस प्रकार से, साइंस एंड टेक को किस प्रकार से नई ऊंचाइयों तक ले लेकर जाया जा सकता है, उन पर कार्य कर रहे थे। मिसाइल टेक्नोलॉजी जो है उस पर कार्य कर रहे थे, इसीलिए मिसाइल मैन के नाम से भी जाने जाते हैं एपीजे अब्दुल कलाम। लेकिन इनको राष्ट्रपति का पद जो है सौंपा गया 5 वर्ष के लिए। ओके, तो ये अराजनीतिक राष्ट्रपति थे doctor APJ Abdul Kalam. Okay, next question, next question है, राष्ट्रपति संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपात स्थिति घोषित कर सकता है? राष्ट्रीय आपातकाल, राष्ट्रीय आपातकाल जो है कौन से अनुच्छेद के तहत घोषित कर सकता है, ये बात बतानी है। 52, 56, 60, 61 कौन सा है? 352, 356, 360 और 361, ए बी सी और डी। करेक्ट आंसर है इसका अनुच्छेद 352। अनुच्छेद 352 के तहत जो है ए, अनुच्छेद 352 के तहत जो है राष्ट्रपति क्या कर सकता है, राष्ट्रीय आपातकाल की जो है घोषणा कर सकता है। ये बात आपको ध्यान रखनी है। अनुच्छेद 352 के तहत राष्ट्रपति 3 आधार पर जो आपातकाल लगा सकता है। वो 3 आधार क्या है? बाह्य किसी दूसरे देश के साथ युद्ध की स्थिति में, बाह्य आक्रमण की स्थिति में, इसके अलावा जो है सशस्त्र विद्रोह यानी आर्म्ड रिबेलियन। सशस्त्र विद्रोह जो शब्द है ये पहले नहीं था, इसकी जगह आंतरिक अशांति था यानी इंटरनल डिस्टर्बेंस। लेकिन आंतरिक अशांति के आधार पर इंदिरा गांधी जी ने 1975 से 77 तक आपातकाल लगा दिया था। तो उसके बाद जो है 44वें संविधान संशोधन 1978 के तहत आंतरिक अशांति शब्द को हटाया गया और उसकी जगह सशस्त्र विद्रोह वर्ड लिखा गया, ठीक है। तो ये बात ध्यान रखनी है, अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत जो है राष्ट्रीय आपातकाल लगाया जा सकता है और इसके अंदर जो है एक माह के अंदर जो है अनुमति चाहिए संसद की, उसके बाद ये छः महीने तक जो है कंटिन्यू रहेगा। तो एक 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 हर छः महीने के बाद जो है अनुमति चाहिए, ऐसे करके इसको आप लगाते रहो, कोई इश्यू नहीं है। ओके, तो ये ध्यान रखना है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? अनुच्छेद तीन सौ बावन। नेक्स्ट है, राष्ट्रपति ने अब तक कितनी बार राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की है? कितनी बार राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा हुई है अभी तक भारत में? तो तीन बार हुआ है, एक भारत चीन युद्ध, उसके बाद भारत पाकिस्तान युद्ध, उसके बाद जो है एक बार आंतरिक अशांति के आधार पर उन्नीस सौ पचहत्तर से सतहत्तर इंदिरा गांधी के समय, ठीक है ना। तो ये तीन बार जो है आपातकाल लगाया गया, राष्ट्रीय आपातकाल भारत के अंदर तीन सौ बावन के तहत तीन बार अभी तक, ये बात ध्यान रखनी। नेक्स्ट क्वेश्चन, संवैधानिक प्रणाली के असफल हो जाने पर किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन संविधान की किस धारा के अंतर्गत लागू किया जाता है? क्या है? संवैधानिक प्रणाली के असफल हो जाने पर भारत किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन जो लगता है वो किस अनुच्छेद के तहत लगाया जाता है, ये बात पूछिए। तो एक तो आपको यह ध्यान रखना है कि राष्ट्रपति शासन क्यों लगाया जाता है, जब संवैधानिक प्रणाली असफल हो जाए राज्य की, ठीक है ना, failure of constitutional machinery in the state, तो उस आधार पर लगाया जाता है। आर्टिकल कौन सा है? आर्टिकल तीन सौ छप्पन के तहत लगाया जाता है, ये बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, आर्टिकल तीन सौ छप्पन के तहत, ठीक है। इसके अलावा आर्टिकल तीन सौ पैंसठ के तहत जो है अगर राज्य केंद्र सरकार द्वारा दी गई डायरेक्शंस को अगर फॉलो नहीं करता है राज्य, तो भी जो है उस पर राष्ट्रीय राष्ट्रपति शासन या राज्य आपातकाल लगाया जा सकता है अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के तहत, ठीक है ना। तो ये बात ध्यान रखना है आपको, बी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसे प्रस्तुत करता है? तो राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसे प्रस्तुत करता है? राष्ट्रपति को हटाया भी जा सकता है महाभियोग से अनुच्छेद इकसठ के अनुसार, और राष्ट्रपति अपना समय से पूर्व, कार्यकाल से पूर्व त्यागपत्र भी दे सकता है, और त्यागपत्र देता है उपराष्ट्रपति को, और उपराष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसको देता है? राष्ट्रपति को। तो इसका सी करेक्ट आंसर हो गया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि राष्ट्रपति त्यागपत्र देना चाहे तो वह अपना त्यागपत्र किसे संबोधित करेगा? अगर राष्ट्रपति यदि राष्ट्रपति त्यागपत्र देना चाहे तो वह अपना त्यागपत्र किसे संबोधित करेगा, यह बात पूछ रहा है। तो सिंपल सा है, भारत के मुख्य न्यायाधीश को, लोकसभा के सचिव को, या उपराष्ट्रपति को, या प्रधानमंत्री को, किसको करेगा? उपराष्ट्रपति को। अगर त्यागपत्र देना चाहता है राष्ट्रपति तो वह उपराष्ट्रपति को संबोधित करेगा। सेम पीछे वाले की तरह ही क्वेश्चन है, कोई नई बात नहीं है इसके अंदर, ठीक है। तो वह अपना त्यागपत्र उपराष्ट्रपति को। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा नहीं की जाती है? इनमें से कौन ऐसा व्यक्ति है जिसकी नियुक्ति राष्ट्रपति नहीं करता, ये बताना है। वेरी सिंपल, बताइएगा। लोकसभा अध्यक्ष, भारत का मुख्य न्यायाधीश, वायुसेना अध्यक्ष, थल सेना अध्यक्ष। तो देखिएगा, राष्ट्रपति जो है सबकी नियुक्ति करता है, इनमें से एक को छोड़कर, वो है लोकसभा का अध्यक्ष। लोकसभा का अध्यक्ष जो है वो लोकसभा के सदस्यों द्वारा ही चुना जाता है, ठीक है ना, उन्हीं के द्वारा चुना जाता है जो भी लोकसभा का अध्यक्ष है। जैसे ओम बिरला है अभी वर्तमान में लोकसभा अध्यक्ष, तो उसका चुनाव लोकसभा के सदस्य बहुमत से करते हैं, उसकी नियुक्ति राष्ट्रपति नहीं करते हैं, ये बात आपको ध्यान रखना है, ठीक है ना। उपाध्यक्ष भी इसी प्रकार से लोकसभा के सदस्यों द्वारा चुना जाता है, नियुक्ति कोई नहीं कर रहा है। और लोकसभा अध्यक्ष अगर अपना इस्तीफा देता है तो वो लोकसभा के उपाध्यक्ष को देता है और उपाध्यक्ष अपना लोकसभा के अध्यक्ष को देता है, ठीक है। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा किसकी नहीं होती? लोकसभा अध्यक्ष की नहीं होती है, बाकी सबकी होती है। भारत का मुख्य न्यायाधीश किसके द्वारा? राष्ट्रपति द्वारा। वायुसेना अध्यक्ष, थल सेना अध्यक्ष, जल सेना अध्यक्ष, सब जो है ये किसके द्वारा होते हैं? राष्ट्रपति के द्वारा होते हैं, ठीक है, ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के राष्ट्रपति के चुनाव के लिए नागरिक को कितनी आयु पूरी कर लेनी चाहिए? तो राष्ट्रपति चुनाव के लिए मिनिमम आयु कितनी होनी चाहिए? पैंतीस वर्ष। पैंतीस वर्ष जो है राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और राज्यपाल के पद पर रहने के लिए आपकी मिनिमम आयु कितनी होनी चाहिए? पैंतीस वर्ष होनी चाहिए। और अधिकतम आयु कितनी होनी चाहिए? अधिकतम का कोई चक्कर नहीं है, जब तक आप लोग ठीक ठाक कंडीशन में हैं, दिमागी रूप से ठीक है, फिजिकल रूप से ठीक है, संभाल सकते हो, तो हमें कोई समस्या नहीं है, चाहे आप दो सौ वर्षों तक रहो, कोई दिक्कत नहीं है। राष्ट्रपति के पद पर चुन कर आओ आप और बने रहो, कोई इश्यू नहीं है, ठीक है। तो पैंतीस वर्ष जो है वो मिनिमम आयु है, क्लियर है चुनाव के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रपति के चुनाव में हिस्सा नहीं लेते हैं? कौन इनमें से राष्ट्रपति के चुनाव में हिस्सा नहीं लेते हैं? दोनों सदन के चुने हुए सदस्य, विधानसभा के चुने हुए सदस्य, दिल्ली तथा पुडुचेरी विधानसभा के चुने हुए सदस्य, विधानसभा के नामांकित किए हुए किए गए सदस्य। क्वेश्चन देखो ध्यान से, कौन हिस्सा नहीं लेते हैं पूछा है, और चुनाव किसका है? राष्ट्रपति। तो राष्ट्रपति के चुनाव में दोनों सदन के चुने हुए सदस्य तो हिस्सा लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। विधानसभा के चुने हुए सदस्य भी हिस्सा लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। दिल्ली तथा पुडुचेरी की विधानसभा के जो सदस्य है वो सत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे के बाद से वो भी भाग ले रहे हैं। सत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे के बाद से दिल्ली और पुडुचेरी की विधानसभा के सदस्य भी भाग ले रहे हैं। और विधानसभा के नामांकित किए गए सदस्य जो है, यानी मनोनीत सदस्य जो है, वो राष्ट्रपति के चुनाव में भाग नहीं लेते हैं। तो इसमें ध्यान रखना है आपको, राष्ट्रपति के चुनाव में लोकसभा, राज्यसभा तथा विधानसभा के सभी निर्वाचित सदस्य भाग लेते हैं। और कौन भाग नहीं लेते हैं? तो भाग इसमें नहीं लेते हैं एक तो लोकसभा, राज्यसभा के मनोनीत यानी नामांकित सदस्य, इसके अलावा विधानसभा के भी मनोनीत सदस्य भाग नहीं लेते, इसके अलावा विधान परिषद का कोई भी सदस्य भाग नहीं लेता है, ठीक है। तो ये बात भी आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? डी, नामांकित सदस्य भाग नहीं लेते हैं राष्ट्रपति के चुनाव में। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग की विधि अपनाई गई है, कहां से अपनाई गई है? राष्ट्रपति के लिए महाभियोग जो चलाते हैं हम लोग, उसकी विधि हम लोगों ने कहां से ली है, ये पूछ रहा है। यूएसए से, यूके से, यूएसएसआर से या फ्रांस से, कहां से ली हुई है बता दीजिएगा फटाफट से।
भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग की विधि यूएसए से ली गई है, ठीक है ना, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। मौलिक अधिकार हो गया, महाभियोग हो गया, सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के न्यायाधीशों को हटाने का हो गया, स्वतंत्र न्यायपालिका हो गई, न्यायिक परीक्षा हो, जो है न्यायिक समीक्षा हो गई, इसके अलावा जो है आपका मौलिक अधिकार हो गए, ये तमाम चीज़ें, लिखित संविधान हो गया, कहाँ से लिया हुआ है? यूएसए के संविधान से लिया हुआ है, ठीक है ना। तो ये आपको ध्यान रखना है। यूएसएसआर से फंडामेंटल ड्यूटीज ले रखी है हम लोगों ने, यूएसएसआर यानी रशिया से फंडामेंटल ड्यूटीज ले रखी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रपति की सेवानिवृत्ति आयु क्या है? राष्ट्रपति की सेवानिवृत्ति यानी रिटायरमेंट की आयु क्या है, कितनी है बता दो? सत्तर वर्ष है, पिचहत्तर वर्ष है, अस्सी वर्ष है, या कोई सीमा नहीं है? तो देखो राष्ट्रपति की सेवानिवृत्ति की आयु का कोई चक्कर नहीं है, मिनिमम आयु बनने के लिए पैंतीस वर्ष है, बाकी आप कभी तक बनो चुनो, हमें कोई समस्या नहीं है, तो कोई सीमा नहीं है। डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, डी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संसद के दोनों सदनों का संयुक्त सत्र कौन बुला सकता है? तो आर्टिकल 108 जो है भारतीय संविधान का आर्टिकल 108 जो है उसमें संयुक्त सत्र के या ज्वाइंट सेशन के बारे में बात की गई है। ज्वाइंट सेशन जो है संसद का कौन बुला सकता है? तो ये प्रावधान हम लोगों ने ऑस्ट्रेलिया से लिया हुआ है, ऑस्ट्रेलिया के संविधान से, और ये राष्ट्रपति द्वारा बुलाया जा सकता है। तो दोनों सदनों का संयुक्त सत्र कौन बुला सकता है? राष्ट्रपति बुला सकता है। ये बात आपको ध्यान रखनी है, राष्ट्रपति के द्वारा। जब दोनों सदनों के बीच किसी विधेयक को लेकर, किसी बिल को लेकर गतिरोध उत्पन्न हो जाता है, तो ऐसी स्थिति में राष्ट्रपति दोनों को साथ में बुला सकता है और उसी को बोलते हैं ज्वाइंट सेशन या संयुक्त सत्र, ठीक है ना। तो याद रखना आर्टिकल 108 के तहत होता है ऐसा, और ये राष्ट्रपति द्वारा बुलाया जाता है। इसकी अध्यक्षता कौन करता है, ये क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है। तो लोकसभा का अध्यक्ष जो है वो इसकी अध्यक्षता करता है, और इसके अंदर जो है जो भी नियम अधिनियम होते हैं वो लोकसभा वाले लागू होते हैं संयुक्त बैठक पर, ठीक है ना। तो ये बात ध्यान रखना आपको, राष्ट्रपति जो है बुलाता है, लेकिन अध्यक्षता कौन करता है संयुक्त सत्र की, वो लोकसभा का अध्यक्ष करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आपका, संसद के दोनों सदनों के बीच गतिरोध की स्थिति में संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है? अब तो बताया, अभी तो बता दो फटाफट से, कौन करता है संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता? बुलाता कौन है? राष्ट्रपति, लेकिन अध्यक्षता कौन करता है? लोकसभा का अध्यक्ष। तो सी इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा, लोकसभा का अध्यक्ष जो होगा वो इसकी करेगा अध्यक्षता, सी करेक्ट हो गया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रत्येक छह महीने में संसद की स्वीकृति लेकर राष्ट्रपति शासन अधिकतम कितने समय के लिए बढ़ाया जा सकता है? वेरी गुड क्वेश्चन, ये है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ऐसे क्वेश्चंस आते हैं और आपको अच्छे से पता होना चाहिए। तो छह छह महीने करके जो आपका राष्ट्रपति शासन लगाया जाता है, यानी आर्टिकल 360 के तहत राज्य का संवैधानिक तंत्र खराब होने पर या संवैधानिक तंत्र विफल होने पर राष्ट्रपति शासन लगाया जा सकता है, और संसद से दो महीने में अनुमोदन जरूरी है लगाने के बाद, अदरवाइज तो खत्म हो जाएगा अगर संसद संसद स्वीकृति नहीं देती है दो महीने के अंदर, लेकिन अगर दे दी तो छह महीने तक रहेगा। और ऐसे छः छः महीने करके जो है इसको अधिकतम कितने समय तक लगाया जा सकता है? तो इसको अधिकतम लगाया जा सकता है तीन वर्ष तक, ठीक है ना। और तीन वर्ष से अधिक लगाना है तो संविधान संशोधन करना पड़ेगा फिर, ठीक है। तो इसलिए छः छः महीने करके अधिकतम इसका कितने समय तक बढ़ाया जा सकता है? तीन वर्ष तक। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखना, तीन वर्ष तक छः छः महीने करके राष्ट्रपति शासन को बढ़ाया जा सकता है। क्लियर है? हरियाणा में तीन बार ही लगा है अभी तक राष्ट्रपति शासन, ठीक है। तो सर्वाधिक सबसे पहले पंजाब में लगा था पेप्सू, ठीक है, और सर्वाधिक बार भी पंजाब में लगा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान में कितने प्रकार के आपातकालों का प्रावधान है? संविधान में कुल कितने प्रकार के आपातकालों का प्रावधान है? वेरी इजी क्वेश्चन अगेन, कितने प्रकार के आपातकालों का प्रावधान है संविधान में? तीन प्रकार के। तीन कौन कौन से? एक आपका आर्टिकल तीन सौ बावन के तहत राष्ट्रीय आपातकाल, आर्टिकल तीन सौ छप्पन के तहत राष्ट्रपति शासन और आर्टिकल तीन सौ साठ के तहत वित्तीय आपातकाल। वित्तीय आपातकाल अभी तक एक भी बार नहीं लगा है भारत में, ठीक है। ये तीन बार लग चुका है और ये अलग अलग राज्यों में लगता है, ठीक है। तो जैसे हर राज्य में जिस राज्य की जो तैयारी कर रहा है उसको पता होना चाहिए अपने राज्य में कितनी बार लगा है। हरियाणा में जैसे तीन बार लगा है, ठीक है ना। तो इस तरह से हर राज्य का पता होना चाहिए जिस भी राज्य का वो तैयारी कर रहा है उसके बारे में, ठीक है। सो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? सी। तीन तरह का आपातकाल है, राष्ट्रीय आपातकाल, राज्य आपातकाल और वित्तीय आपातकाल। वित्तीय आपातकाल अभी तक एक भी बार नहीं लगाया गया भारत में। नेक्स्ट क्वेश्चन, वित्तीय आपात कितने समय के लिए लागू की जा सकती है? तो वित्तीय आपातकाल कौन से आर्टिकल के तहत लगाया जाता है? अनुच्छेद तीन सौ साठ के तहत। कौन लगाता है? राष्ट्रपति लगा सकता है। और वह कितने समय के लिए लागू की जा सकती है? तो देखिएगा, अगर इसको लागू, इसको अगर एक बार वित्तीय आपातकाल लगा दिया गया है और दो महीने के अंदर, दो महीने के अंदर जो है संसद ने स्वीकृति दे दी, अगर संसद ने दो महीने में स्वीकृति दे दी तो ये तब तक लागू रहेगा जब तक इसे हटाया नहीं जाए, समझ रहे हो? यानी अनिश्चित काल के लिए कितना भी समय तक लगाए रखो, चाहे एक बार लग गया तो इसका ये नहीं है एक साल तक रहेगा फिर पास करो, दो साल तक फिर पास करो, ऐसा कुछ नहीं है। तो कोई अधिकतम अवधि नहीं है, ये कितने भी समय तक रह सकता है, जब तक हटाया ना जाए तब तक रहेगा। क्लियर? तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। अनुच्छेद तीन सौ साठ के तहत वित्तीय आपातकाल भारत में अभी तक एक भी बार नहीं लगा है, बहुत अच्छी बात है, ये बात ध्यान रखना। भारत में किस प्रकार की आपात स्थिति अभी तक केवल एक बार लागू की गई है? Very good question. ऐसे क्वेश्चन में जो है दिमाग लगाने की जरूरत है थोड़ा, कि आप लोग इजीली बता पाओगे अगर थोड़ा सा कॉमन सेंस लेके बैठे हो तो। भारत में किस प्रकार की आपात स्थिति अभी तक केवल एक बार लागू की गई है? आंतरिक आपात स्थिति, राज्य आपात स्थिति, बाह्य आपात स्थिति, वित्तीय आपात स्थिति। तो देखो, वित्तीय आपात स्थिति अभी तक एक भी बार नहीं लगी है। राज्य आपात स्थिति हर राज्य में कितनी कितनी बार लगी है तो यह हमें पता ही नहीं है। तो इसने पूछा एक ही बार लागू हुई है, ऐसा कौन सा है? तो आपको पता है आंतरिक आपात जो है, आंतरिक आधार पर जो है, आंतरिक अशांति के आधार पर एक बार इंदिरा गांधी ने लगाई थी, 25 जून 1975 से 1977 तक, ठीक है ना। तो ये वाली आपकी थी, ये आंतरिक अशांति के आधार पे थी, ये एक ही बार लगी है, ठीक है ना। राष्ट्रीय आपातकाल तीन बार लगा हुआ है, लेकिन राष्ट्रीय आपातकाल में तीन बार में क्या क्या है, दो बार बाह्य युद्ध के कारण, जो आपका दूसरे देश के साथ युद्ध के कारण लगा है, और बाह्य आक्रमण के आधार पर तो एक बार भी नहीं लगा है अभी तक, और एक बार जब लगा था 1975 से 77 वो आंतरिक अशांति के आधार पर। तो वही क्वेश्चन पूछा हुआ है, ए इसका करेक्ट आंसर हो गया, ठीक है ना। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा आपका, ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रपति अपने पद पर पुनर्निर्वाचन के लिए कितनी बार खड़ा हो सकता है, कितनी बार अपने जो है पद पर पुनर्निर्वाचित हो सकता है। तो देखिएगा भारत का जो राष्ट्रपति है वो अपने पद पर कितनी भी बार पुनर्निर्वाचित हो सकता है, can be re elected any number of time, कोई लिमिट नहीं है उसके लिए, ठीक है ना, ये बात ध्यान रखनी है। तो भारत का जो राष्ट्रपति है वो अपने पद पर कितनी बार, जितनी बार चाहे उतनी बार निर्वाचित हो सकता है। लेकिन अमेरिका के अंदर जो राष्ट्रपति होता है वो अपने पद पर केवल दो ही बार पुनर्निर्वाचित हो सकता है, ठीक है, ओनली टू टाइम। और उसका कार्यकाल जो, उसका जो कार्यकाल कितना होता है, चार वर्ष का होता है, यानी चार चार वर्ष करके आठ ही वर्ष रह सकता है। और लगातार की भी कोई जरूरी नहीं है, वो एक बार अब चार वर्ष रह गया, फिर थोड़े दिन बाद या दस साल रुक के चार वर्ष रह जाए तो भी कोई इश्यू नहीं है। लेकिन अधिकतम अपनी लाइफ में दो ही बार बन सकता है चार वर्ष का। लेकिन भारत में पांच वर्ष का कार्यकाल जितनी बार चाहे पुनर्निर्वाचित हो सकता है, ठीक है। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। तो इस प्रकार से इसका आंसर हो गया जितनी भी बार चाहे, डी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, भारतीय संघ के राष्ट्रपति के पास वही संवैधानिक अधिकार है जो किसके पास है? और देखो डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने भी कहा ये बात कि भारत के अगर राष्ट्रपति को किसी के साथ कंपेयर करना है तो वो कौन होगा, ब्रिटेन की महारानी या ब्रिटेन का जो भी राजकुमार होगा, प्रिंस होगा, उसके साथ। लेकिन अगर भारत के प्रधानमंत्री को अगर आप किसी के साथ कंपेयर करोगे वो होगा अमेरिका का राष्ट्रपति, ठीक है ना। यानी अमेरिका के राष्ट्रपति के पास जो पावर है वो भारत में प्रधानमंत्री के पास है, और जो ब्रिटेन की महारानी के पास पावर है वो पावर जो है अमेरिका में जो इंडिया के अंदर राष्ट्रपति है उसके पास है। तो इसीलिए पूछा है कि भारतीय संघ के राष्ट्रपति के पास वही संवैधानिक अधिकार है जो किसके पास है, ब्रिटिश राजा की, राजा या रानी के पास होते हैं, ठीक है ना। ब्रिटेन के जो राजा या रानी के पास होते हैं वही है, क्लियर है। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। यूएसए के राष्ट्रपति के पास उस तरह की तो हमारे प्रधानमंत्री के पास है, तो ध्यान रखना इसका करेक्ट आंसर राष्ट्रपति के लिए पूछा है तो इसके लिए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्योंकि नाम मात्र का है ना, राष्ट्रपति हमारे नाम मात्र का कार्यकारी प्रमुख है, वास्तविक कार्यकारी प्रमुख तो प्रधानमंत्री होता है संसदीय प्रणाली में, ओके। तो इसीलिए वहां पर भी नाम मात्र की है ये, ब्रिटेन की महारानी या ब्रिटेन का राजा जो होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि एंग्लो भारतीय समुदाय को लोकसभा में पर्याप्त प्रतिनिधित्व प्राप्त न हो तो समुदाय के दो सदस्यों को नामित किया जा सकता है, किसके द्वारा? प्रधानमंत्री द्वारा, राष्ट्रपति द्वारा, लोकसभा के अध्यक्ष द्वारा या संसद के परामर्श से राष्ट्रपति द्वारा। तो देखिएगा अगर एंग्लो भारतीय समुदाय यानी एंग्लो इंडियन, एंग्लो इंडियन कौन होता है? यूरोपियन और इंडियन ब्लड का मिक्सचर, जो यूरोप से आए हुए भारत में लोग थे उन्होंने यहाँ पर यहाँ की महिलाओं से शादी करके यहीं पर बस गए। अब जो उनकी संतान है उनको हम लोग बोलते हैं एंग्लो इंडियन या आंग्लो भारतीय। उनको जो है आर्टिकल 331 के तहत लोकसभा में दो सदस्यों को राष्ट्रपति के द्वारा मनोनीत किया जाता है। लेकिन अभी 104वां संविधान संशोधन जो था, अंतिम संविधान संशोधन, हमारे संविधान में अभी तक 104 संविधान संशोधन हुए हैं और जो 104वां था 2019 में, उसके तहत हम लोगों ने ये जो दो एंग्लो इंडियन वाला काम है ये खत्म कर दिया, यानी मनोनीत करने वाला कार्य समाप्त कर दिया। अब आगे से मनोनीत नहीं करेंगे, इनकी संख्या बहुत कम बच गई है अभी। तो इसका आंसर क्या है? बी, राष्ट्रपति द्वारा। 104वें संविधान संशोधन के तहत ये काम किया है हम लोगों ने कि लोकसभा में जो दो राष्ट्रपति मनोनीत करते थे एंग्लो इंडियन से, और राज्यपाल जो है एक विधानसभा के अंदर करता था, उस चीज को समाप्त कर दिया गया। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान के अनुसार केंद्रीय मंत्री किसकी इच्छा रहने तक पद संभालेंगे? तो भारतीय संविधान के अनुसार जो केंद्रीय मंत्री है वो किसकी इच्छा रहने तक पद संभालेंगे? <clears throat> आपको पता है, जैसा जैसे ही ऐसा क्वेश्चन हम लोग देखते हैं और अच्छे से किसी बच्चे ने नहीं पढ़ा हुआ है तो वो आंसर लगाता है प्रधानमंत्री, क्योंकि उसको लगता है प्रधानमंत्री पावर कर रहा है, सब सब रूल कर रहा है उनको। लेकिन प्रधानमंत्री की सिफारिश पर राष्ट्रपति के द्वारा मंत्रियों की नियुक्ति होती है और इसीलिए राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत जो है राष्ट्रपति की इच्छा तक ही वो मंत्री रहते हैं, ठीक है ना, मंत्री रहते हैं, अदरवाइज राष्ट्रपति हटा सकता है। चीजें ये से है, तो ये बात आपको ध्यान रखना है। लेकिन हटाता प्रधानमंत्री की सिफारिश पर ही है, वो बनाता भी प्रधानमंत्री की सिफारिश पर ही है, लेकिन करेक्ट आंसर क्या होगा इसका? भारत के राष्ट्रपति की इच्छा रहने तक पद संभालेंगे, ठीक है ना। तो ये आपका ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। डन। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के राष्ट्रपति को स्वेच्छा निर्णय यानी विवेकाधिकार के अंतर्गत क्या प्राप्त है, क्या कर सकता है वो अपने विवेकाधिकार से, ये पूछा है। वित्तीय आपातकाल घोषित कर सकता है, किसी राज्य के राष्ट्रपति शासन लागू कर सकता है, प्रधानमंत्री की नियुक्ति कर सकता है, या मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति कर सकता है। बताओ करेक्ट आंसर। देखो, राष्ट्रपति जो है प्रधानमंत्री की नियुक्ति करता है, ये बात लिखी हुई है संविधान के अंदर आर्टिकल 75 में कि प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति करेगा, लेकिन किस व्यक्ति की? जो लोकसभा में बहुमत प्राप्त दल का नेता होगा उसी व्यक्ति को राष्ट्रपति प्रधानमंत्री नियुक्त करता है। लेकिन यदि किसी भी व्यक्ति को बहुमत नहीं आया लोकसभा में, तब राष्ट्रपति क्या करेगा, किसको नियुक्त करेगा? हंग पार्लियामेंट हो जाती है तो उसमें क्या करेगा? तो हंग पार्लियामेंट के अंदर यानी जब किसी को भी बहुमत प्राप्त नहीं है तब राष्ट्रपति अपनी विवेकाधिकार का प्रयोग करता है। और ऐसे में राष्ट्रपति जो है किसको नियुक्त करेगा? ऐसे में राष्ट्रपति जो है वो अपनी विवेकाधिकार से किसी भी व्यक्ति को प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त कर सकता है और उसको बोलेगा कि तू बहुमत साबित करके दिखा इतने टाइम के अंदर, एक महीना का समय दे देगा उसको, ठीक है। तो इससे उस प्रकार से जो है प्रधानमंत्री की नियुक्ति में विवेकाधिकार शामिल है राष्ट्रपति का। समझ पा रहे हैं आप लोग? तो ये ध्यान रखना। राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू कैसे करता है वो? वो तो जो है प्रधानमंत्री की सिफारिश पर करता है।
और वित्तीय आपातकाल भी ऐसे ही होता है, मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति भी, तो ये सब तो ऐसे ही है, इसका इसके अंदर ऐसा नहीं है। लेकिन प्रधानमंत्री की नियुक्ति के समय विवेकाधिकार यानी स्वयं विवेक शक्ति का प्रयोग कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सरकार की राष्ट्रपति प्रणाली के अधीन कार्यकारिणी के सदस्य। सरकार की जो राष्ट्रपति प्रणाली है यानी प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट जो है, लेकिन भारत में कौन सी है? संसदीय कार्य प्रणाली है या संसदीय प्रणाली की सरकार है। लेकिन राष्ट्रपति प्रणाली कौन सी है? जैसे यूएसए में है, यूएसए में प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट अध्यक्षात्मक प्रणाली है, तो वो आपकी होती है राष्ट्रपति प्रणाली प्रणाली और ये कहां पर है? यूएसए के अंदर है। इसमें बोल रहा है जो कार्यकारिणी के सदस्य होते हैं यानी एग्जीक्यूटिव मेंबर जो होते हैं वो विधानमंडल के दोनों सदनों के लिए जाते हैं, यानी विधानमंडल के दोनों सदनों से होते हैं, या केवल लोकसभा के होते हैं, या विधानमंडल के किसी भी सदन के सदस्य नहीं होते, या नियुक्ति के बाद विधानमंडल के सदस्य बनते हैं। तो ये आपको ध्यान रखना है, वहां पर राष्ट्रपति प्रणाली के अंदर, अध्यक्षात्मक प्रणाली के अंदर विधानमंडल के किसी भी सदन के सदस्य नहीं होते हैं। जो कार्यकारिणी के सदस्य होते हैं वो राष्ट्रपति अलग अलग फील्ड से अपने हिसाब से चुनता है। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है, सी इसका करेक्ट हो जाएगा, किसी भी सदन के सदस्य नहीं होते हैं। लेकिन हमारे यहाँ संसदीय प्रणाली में क्या है, सदन का सदस्य होगा वही कार्यकारिणी के सदस्य होते हैं, उल्टा है। तो इसका करेक्ट आंसर सी हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्यसभा के सदस्य का निर्वाचन कितनी अवधि के लिए होता है? राज्यसभा के सदस्य का निर्वाचन कितनी अवधि के लिए होता है? दो वर्ष के लिए, चार वर्ष के लिए, पांच वर्ष और छह वर्ष। वेरी सिंपल क्वेश्चन, राज्यसभा के सदस्य का निर्वाचन कितने के लिए होता है? छह वर्ष। राज्यसभा का कार्यकाल कितना होता है, पांच वर्ष या छह वर्ष? तो राज्यसभा का कार्यकाल जो है कुछ नहीं होता है, राज्यसभा तो भंग ही नहीं की जा सकती कभी, तो वो तो एक स्थायी सदन है, उसका कोई कार्यकाल नहीं होता, वो तो बनी हुई है, चलती रहेगी। सदस्य का होता है केवल छह वर्ष और एक तिहाई सदस्य जो है दो वर्ष के बाद सेवानिवृत्त होते रहते हैं। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है और इसका आंसर क्या हो जाएगा, करेक्ट डी हो जाएगा, छह वर्ष, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्यसभा के लिए राष्ट्रपति द्वारा कितने सदस्य नामित किए जाते हैं? राज्यसभा के लिए, राज्यसभा के लिए तो राष्ट्रपति द्वारा कितने सदस्य नामित किए जाते हैं? मनोनीत किए जाते हैं का मतलब ही नामित है, बारह सदस्य किए जाते हैं। आर्टिकल अस्सी के अनुसार जो है, आर्टिकल अस्सी में राज्यसभा का उल्लेख है, आर्टिकल अस्सी के अनुसार जो है राज्यसभा में बारह सदस्य, राज्यसभा में बारह सदस्य राष्ट्रपति कला यानी आर्ट, साहित्य यानी लिटरेचर, साइंस यानी विज्ञान और सोशल सर्विस यानी समाज सेवा, इन चार आधारों पर, ये चार ही आधार है, ये बात भी ध्यान रखना, इन चार आधारों पर जो है राष्ट्रपति बारह सदस्यों को राज्यसभा में मनोनीत करता है, ये बात आपको ध्यान रखनी। कला, साहित्य, विज्ञान और समाज सेवा, खेल आधार नहीं है इसके अंदर, ठीक है, खेल भी एक कला ही है, तो ध्यान रखना है आर्टिकल अस्सी के अनुसार बारह सदस्यों को राष्ट्रपति मनोनीत करता है। क्लियर, बी इसका करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रपति पद में रिक्ति की स्थिति में उपराष्ट्रपति अधिकतम कितनी अवधि के लिए राष्ट्रपति के तौर पर कार्य कर सकता है? तो देखिएगा, राष्ट्रपति का पद रिक्त होने की स्थिति में जो है छह महीने के भीतर भीतर नए राष्ट्रपति का चुनाव करवाना अनिवार्य है। तो छह महीने के भीतर भीतर तो करवाना ही अनिवार्य है, यानी अचानक मृत्यु हो जाती है, राष्ट्रपति के त्यागपत्र दे देता है, तो ऐसी स्थिति में छह महीने के अंदर अंदर चुनाव करवाना जरूरी है हमारे यहाँ। और तब तक जो है राष्ट्रपति का पद कौन संभालेगा? उपराष्ट्रपति। अगर उपराष्ट्रपति नहीं है तो सुप्रीम कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश, अगर वो भी नहीं है तो सुप्रीम कोर्ट के वरिष्ठतम न्यायाधीश। तो अगर छह महीने तक अधिकतम वो पद संभाल सकते हैं, ये बात ध्यान रखना है, अधिकतम छह महीने। और या फिर हम लोग इस चीज को क्या कह सकते हैं, जब तक नए राष्ट्रपति का चुनाव ना हो जाए या जब तक जो है नया राष्ट्रपति ना आ जाए तब तक जो है उपराष्ट्रपति का पद, जो सॉरी राष्ट्रपति का पद उपराष्ट्रपति संभालता है। लेकिन अधिकतम कितना संभाल सकता है? छह महीने तक संभाल सकता है। ये बात आपको ध्यान रखनी है। बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि लोकसभा का अध्यक्ष त्यागपत्र देना चाहे तो वह अपना त्यागपत्र निम्नलिखित में से किसको संबोधित करेगा? लोकसभा का अध्यक्ष है और वो अपना त्यागपत्र देना चाहता है कि बहुत हो गया, बहुत कर ला, कर लिया मैंने अभी स्पीकरी, अब जो है मुझे नहीं रहना है। तो त्यागपत्र निम्नलिखित में से किसको संबोधित करेगा? भारत के राष्ट्रपति को, उपाध्यक्ष को, प्रधानमंत्री को या मंत्रिमंडल को? सोचिएगा। तो अध्यक्ष अपना त्यागपत्र उपाध्यक्ष को और उपाध्यक्ष अपना अध्यक्ष को देता है। तो लोकसभा के उपाध्यक्ष को जो है वो अपना त्यागपत्र देगा, ये बात आपको ध्यान रखनी है। राष्ट्रपति प्रधानमंत्री से कोई लेना देना नहीं है। डन। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? बी। लोकसभा स्पीकर आपको पता है ना, ओम बिरला है अभी, राइट। तो ये भी आपको ध्यान रखना है, वर्तमान में लोकसभा स्पीकर जो है वो ओम बिरला है। ओके, सत्रहवीं लोकसभा चल रही है, इसमें स्पीकर ओम बिरला है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जब राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों के पद एक साथ खाली हो तो राष्ट्रपति पद पर अस्थायी रूप से कौन काम करता है? Very good question. जब दोनों के पद खाली है तो कौन राष्ट्रपति के रूप में कार्य करेगा, ये बात आपसे पूछी है। राष्ट्रपति का पद भी खाली, उपराष्ट्रपति का भी, तो कौन राष्ट्रपति के पद पर अस्थायी रूप से कार्य करेगा, ये पूछा है। राष्ट्रपति के दोनों सदनों द्वारा नामित कोई व्यक्ति, लोकसभा का अध्यक्ष, राज्यसभा का उपराष्ट्रपति या भारत के मुख्य न्यायाधीश। तो संसद के दोनों सदनों द्वारा नामित कोई व्यक्ति, लोकसभा का अध्यक्ष और राज्यसभा का उपराष्ट्रपति, कौन करेगा? तो उस टाइम करता है भारत का मुख्य न्यायाधीश। एक बार ऐसा हुआ है, एम हिदायतुल्ला, मोहम्मद हिदायतुल्ला जो है वो एकमात्र जो है ऐसे चीफ जस्टिस है जो उपराष्ट्रपति और राष्ट्रपति दोनों का ही पद खाली होने की स्थिति में भारत के राष्ट्रपति के पद पर रहे हैं। तो ये आपको ध्यान रखना है, भारत के मुख्य न्यायाधीश करेंगे। अगर ये भी नहीं है तो वरिष्ठतम न्यायाधीश करेंगे। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो गया? डी। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान के अनुसार निम्नलिखित में से क्या संवैधानिक निकाय संस्था है? भारतीय संविधान के अनुसार इनमें से कौन सा जो है संवैधानिक संस्था है, ये पूछा है आपसे। तो देखिएगा, वित्त आयोग जो है यह आर्टिकल 280 के तहत एक संवैधानिक संस्था है।
आर्टिकल 280 के तहत जो है प्रत्येक पांच वर्ष या इससे पहले आवश्यकता अनुसार राष्ट्रपति वित्त आयोग का गठन करता है, जिसमें एक अध्यक्ष और चार अन्य सदस्य होते हैं। वर्तमान में पंद्रहवां वित्त आयोग है जिसके अध्यक्ष है एन के सिंह। तो ये तो संवैधानिक है आर्टिकल 280। राष्ट्रीय विकास परिषद, इसका अध्यक्ष कौन होता है? प्रधानमंत्री होता है। इसका संविधान में कुछ नहीं है नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल के बारे में। योजना आयोग और नीति आयोग, योजना आयोग और नीति आयोग, योजना आयोग का ही नाम जो है एक जनवरी 2015 से नीति आयोग करा किया गया है, तो ये बात ध्यान रखना है आपको। इसका भी संविधान में कोई जिक्र नहीं है, संवैधानिक नहीं है ये दोनों की दोनों ही, ये जस्ट जो है एग्जीक्यूटिवली है, तो ये आपको ध्यान रखना है। वित्त आयोग का संविधान में है, बाकी ये दोनों जो है संवैधानिक संस्था नहीं है। इसने पूछा है कौन सी संवैधानिक है, तो वित्त आयोग ही संवैधानिक है, बाकी कोई सी नहीं है, ठीक है, वित्त आयोग ही संवैधानिक है, तो ध्यान रखना है। क्लियर। नीति आयोग का अध्यक्ष प्रधानमंत्री, योजना आयोग इससे पहले नीति आयोग का ही नाम जो, जो है योजना आयोग हुआ करता था, जो कि अध्यक्ष प्रधानमंत्री था। राष्ट्रीय विकास परिषद का अध्यक्ष भी प्रधानमंत्री है। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्र सरकार किसकी सिफारिशों के आधार पर भारत के समेकन निधि से राज्यों को सहायता अनुदान देती है? किसकी, बताओ। क्वेश्चन को समझ पा रहे हैं आप लोग? किसकी सिफारिशों के आधार पर जो है भारत की समेकन निधि यानी consolidated fund of India Bharat की संचित निधि से राज्यों को सहायता और अनुदान देती है? किसकी सिफारिशों के आधार पर केंद्र सरकार ऐसा करती है? आपको पता है ना, जितना भी पैसा हम लोग टैक्स के रूप में या जैसे भी आ रहा है वो सारा का सारा संचित निधि में जमा होता है, उसके बाद फिर वहां से जो है निकाल के राज्यों को दिया जाता है। और इसके लिए हम लोग क्या बनाते हैं, वित्त आयोग बनाते हैं। और वित्त आयोग की सिफारिशों के आधार पर ही ऐसा होता है कि किस राज्य को कितना मिलेगा। जैसे कि वर्तमान में पंद्रहवें वित्त आयोग ने क्या बोला है, इकतालीस परसेंट जो है वो राज्यों को देना है। पहले जो है चौदहवें वित्त आयोग ने बोला था बयालीस परसेंट देना है राज्यों को, लेकिन अब इकतालीस, एक परसेंट का जो गैप आया है, ये बोला है कि जम्मू कश्मीर और लद्दाख जो नए केंद्र शासित प्रदेश बने हैं उनके डेवलपमेंट के लिए यूज किया जाएगा, तो इसलिए पंद्रहवें वित्त आयोग ने इकतालीस परसेंट को लिए बोला है। तो ये अनुदान की मांगे जो है या अनुदान जो है सहायता और अनुदान राज्यों को किसमें से किसकी सिफारिशों पर देती है, वित्त आयोग। आर्टिकल 280 के तहत नियुक्ति होती है या वित्त आयोग का गठन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के आकस्मिकता निधि का संरक्षक कौन है? आकस्मिकता निधि यानी इमरजेंसी फंड या कंटीजेंसी फंड। देखो एक होता है आपका कंसोलिडेटेड फंड यानी भारत की संचित निधि, एक होता है आपका आकस्मिकता निधि यानी कंटीजेंसी फंड या इमरजेंसी फंड। आर्टिकल दो सौ सड़सठ के तहत जो है इसका प्रावधान है। जब हमें एकदम से जरूरत पड़ जाए पैसे की तो हम लोग वहां से नहीं निकाल पाते हैं भारत की संचित निधि से, अदरवाइज जितना भी धन जो है वो भारत की संचित निधि से दिया जाता है और उसको जो है संसद की अनुमति के बिना नहीं निकाला जा सकता। अब संसद अनुमति देगी टाइम लगेगा, तो इमरजेंसी कोई चीज़ की अगर पैसों की ज़रूरत है तो वो संचित निधि से निकाला जा सकता है, और वो किसके अधीन होता है, राष्ट्रपति। और राष्ट्रपति की तरफ से जो है वित्त सचिव जो होता है वो संभालता है उसको, ठीक है ना। तो राष्ट्रपति के अधीन वो आपका होता है क्या, जो आपकी आकस्मिक निधि या इमरजेंसी फंड होता है वो फंड मेंटेन करना, एक बार निकाल लिया बाद में जो है संसद की अनुमति से संचित निधि से निकालो और उसमें वापस भर दो, तो मेंटेन करके रखना है। तो राष्ट्रपति जो है इसका संरक्षक होता है। सी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संघ लोक सेवा आयोग के सदस्यों की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? संघ लोक सेवा आयोग यानी यूपीएससी, यूपीएससी अनुच्छेद 315 से 323, अनुच्छेद 315 से 323 के अंदर जो है यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन संघ लोक सेवा आयोग का जिक्र किया हुआ है, ठीक है ना। तो ये आपको ध्यान रखना है। तो प्रदीप कुमार जोशी जो है वो यूपीएससी के नए चेयरमैन बन गए, ये भी आपको ध्यान रखना है। अरविंद सक्सेना इससे पहले थे, अभी वर्तमान में कौन है? प्रदीप कुमार जोशी है। तो 315 से 323 के अंदर जो है यूपीएससी का जिक्र है। इनके सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्ति की जाती है। बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के अटॉर्नी जनरल की नियुक्ति कौन करता है? भारत का जो एजीआई है उसकी नियुक्ति कौन करता है ये पूछा है। भारत का मुख्यमंत्री करता है, भारत का राष्ट्रपति या संघ का विधि मंत्री या भारत का प्रधानमंत्री? AGI, attorney general of India यानी महान्यायवादी, कहाँ जिक्र है संविधान में? आर्टिकल 76 के अंदर। वर्तमान में कौन है? के के वेणुगोपाल है, ठीक है। के के वेणुगोपाल वर्तमान में भारत के महान्यायवादी है। इनकी नियुक्ति कौन करता है? तो भारत का राष्ट्रपति इनकी नियुक्ति करता है, ये बात आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। और इनका योग्यता क्या होनी चाहिए? सुप्रीम कोर्ट का न्यायाधीश बनने की योग्यता होनी चाहिए, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है। सुप्रीम कोर्ट का, ये भारत का जो है प्रथम विधि अधिकारी होता है, भारत सरकार का मुख्य जो है विधि सलाहकार होता है ये, तो ये आपका महान्यायवादी होता है, नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से भारत के वह राष्ट्रपति कौन थे जो दो बार राष्ट्रपति के पद पर रहे थे? कौन से इनमें से सिंपल क्वेश्चन है बहुत ही, कौन है जो दो बार राष्ट्रपति के पद पर रहे थे? 1950 से उन्नीस सौ बासठ कौन थे? Doctor Rajendra Prasad. Very simple and easy question, D correct answer हो गया। 1950 से बासठ डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, ठीक है। 1950 से बावन जो है वो रहे थे, उसके बाद उन्नीस सौ बावन से सत्तावन, सत्तावन से बासठ, दो कार्यकाल हो गए पूरे, ठीक है। तो ये बात आपको ध्यान रखना है। 24 जनवरी 1950 को चुने गए थे पहली बार, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, देश की सशस्त्र सेनाओं का, आर्म्ड फोर्सेस का सर्वोच्च कमांडर इन चीफ कौन है? कौन है? वेरी इजी, रक्षा मंत्री है, प्रधानमंत्री या तीनों सेवाओं में से में से वरिष्ठतम chief, chief of army staff भी बना रखा है ना हम लोगों, chief of defence defence staff जो है वो भी बना रखा है अभी हम लोगों ने। और चौथा राष्ट्रपति कौन है सर्वोच्च कमांडर इन चीफ?
तो राष्ट्रपति होता है तीनों सेनाओं का कमांडर इन चीफ, ये बात ध्यान रखनी है। डी इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है ना। राष्ट्रपति तीनों सेनाओं का सर्वोच्च कमांडर इन चीफ होता है। निम्नलिखित में से किसके पास भारतीय सुरक्षा बलों पर सर्वोच्च कमान प्राप्त है? भारतीय सुरक्षा बलों पर सर्वोच्च कमान कौन है? कमांडर इन चीफ कौन है? वही होगा सर्वोच्च सुरक्षा भी, सर्व सुरक्षा बलों पर भी सर्वोच्च कमान भी उसी की होगी। तो कई बार ऐसा क्वेश्चन की स्टेटमेंट देख के घबरा जाते हैं लोग, बोलेंगे भारत का प्रधानमंत्री है, ये है वो है, तो ऐसा कुछ नहीं है, भारत का राष्ट्रपति, ठीक है। तो भारत के राष्ट्रपति करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है, डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से वे व्यक्ति कौन है जो अनुच्छेद 143 के अधीन किसी मामले को सलाहकारी राय के लिए, राय के लिए, एडवाइस के लिए भारत के उच्चतम न्यायालय को भेज सकते हैं? कौन से आर्टिकल के तहत? 143 के तहत। किसको भेजा जा सकता है? उच्चतम न्यायालय को, सुप्रीम कोर्ट को। बताइएगा कौन है वो व्यक्ति? भारत के राष्ट्रपति है, राज्यपाल है, या फिर उपराज्यपाल है, या राष्ट्रपति तथा राज्यपाल दोनों? तो आर्टिकल 143 के तहत किसी भी मामले पर जो है राय लेने के लिए सुप्रीम कोर्ट को भेजा जा सकता है राष्ट्रपति के द्वारा, लेकिन सुप्रीम कोर्ट उस मामले में राय देने के लिए बाध्य नहीं है, नंबर वन। दूसरा, राष्ट्रपति सुप्रीम कोर्ट की दी गई बात को या राय को मानने के लिए बाध्य नहीं है, नंबर टू। तो ये दोनों बात भी साथ में ध्यान रखनी है। लेकिन आर्टिकल 143 के तहत कोई भी सलाह ले सकता है राष्ट्रपति भारत का सुप्रीम कोर्ट से, तो ये इसका करेक्ट आंसर हो गया। ये अनुच्छेद कई बार पूछा जाता है कौन से आर्टिकल के तहत, तो आर्टिकल 143 के तहत। कौन राष्ट्रपति, किससे? सुप्रीम कोर्ट से। नेक्स्ट, राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति संबंधी चुनाव विवादों का समझौता करने का अधिकार उच्चतम न्यायालय को है, यह उसका है। देखिएगा, राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के चुनाव से संबंधित अगर विवाद है तो उसका समझौता करने का अधिकार केवल सुप्रीम कोर्ट को है, बिल्कुल सही है। यह उसका किस प्रकार का अधिकार है? मौलिक अधिकार है, पुनर्वादिक अधिकार है, परामर्शी अधिकार है, बहुमुखी अधिकार है। ए बी सी और डी, क्या करेक्ट आंसर है बताओ फटाफट से, किस टाइप का अधिकार है उसका? तो देखिएगा, सुप्रीम कोर्ट की जो अधिकारिता है उसमें एक मूल अधिकारिता होती है, अपीलीय अधिकारिता अधिकारिता होती है। तो जो मूल अधिकारिता है उसमें क्या है, अगर भारत सरकार का किसी राज्य सरकार के साथ कोई झगड़ा है तो उसकी सुनवाई केवल और केवल सुप्रीम कोर्ट में हो सकती है। दो या दो से अधिक राज्यों का या भारत सरकार का झगड़ा है, केवल सुनवाई सुप्रीम कोर्ट में। दो या दो से अधिक राज्य एक राज्य के साथ झगड़ा, केवल सुनवाई सुप्रीम। तो इस प्रकार से वो मूल अधिकारिता होती है। तो वही क्या है, मौलिक अधिकार। तो ये सुप्रीम कोर्ट की मूल अधिकारिता है। राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के चुनाव से संबंधित भी अगर कोई विवाद है उसकी सुनवाई भी केवल और केवल कहाँ हो सकती है, सुप्रीम कोर्ट में हो सकती है। तो ये बात आपको ध्यान रखना है, ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये आपकी क्या है, मूल अधिकारिता है। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एकल हस्तांतरणीय मतदान पद्धति में हर मतदाता व्यक्त कर सकता है। किसमें? एकल हस्तांतरणीय मतदान पद्धति में हर मतदाता व्यक्त कर सकता है। केवल दो विकल्प, केवल एक विकल्प, भरे जाने वाले पदों में से कम से कम एक विकल्प, आ, उतने विकल्प जितने चुनाव में प्रत्याशी है। तो देखिएगा, एकल हस्तांतरणीय मत के माध्यम से राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के चुनाव होते हैं। इसमें क्या होता है, रेफरेंस के आधार पर जो है वोटिंग होता है, तो प्रेफरेंस के आधार पर, सॉरी प्रेफरेंस दिया जाता है।
तो इसमें क्या होगा कि जितने भी सदस्य होंगे उनमें आप चॉइस भरो कि पहले नंबर पे मुझे ये चाहिए, अगर ये नहीं बनता है तो दूसरे नंबर पे ये बन जाए, तीसरे पे ये बन जाए, तो इस प्रकार से प्रेफरेंस दी जाती है सभी को। तो ये राष्ट्रपति के चुनाव में जितने भी प्रत्याशी होंगे तो जो वोटर होंगे वो सबके जो है वो उस प्रकार से आपका प्रेफरेंस देना पड़ेगा, मतदाता को जो है व्यक्त करना पड़ेगा हस्तांतरणीय मतदान पद्धति में, ठीक है। तो ये किसमें, उतने विकल्प जितने चुनाव में प्रत्याशी है सबके लिए। तो इसका करेक्ट आंसर हम लोग क्या मानेंगे, डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, उतने विकल्प जितने चुनाव में प्रत्याशी हैं उतनों के लिए मतदाता व्यक्त करना पड़ता है, ठीक है, जो मतदान करने वाले व्यक्ति होंगे उनके द्वारा। ओके, तो ये आपके कुछ एक क्वेश्चन थे जो इंपॉर्टेंट आपके पॉलिटी के, जिनके थ्रू आप अपने तैयारी को एक तो चेक कर सकते हो कि आपको कितना आता है और कहाँ कहाँ प्रॉब्लमेटिक एरिया है, किस टॉपिक में जो है। ये सभी के सभी क्वेश्चंस ऐसे हैं जो एग्जाम में आने की संभावनाएं पूरी रहती है और इसी टाइप के क्वेश्चंस आते हैं। तो इससे आप आइडिया लगा सकते हो इजीली कि हम कहाँ पर स्टैंड करते हैं, राइट। तो ये आपके लिए बहुत ही बेहतर होगा कि अपनी तैयारी को बूस्ट करो एक तो साथ साथ क्विक रिविजन से, दूसरा जो है अपने आप को थोड़ा सा एनालिसिस भी करना भी, एनालाइज करना भी जरूरी है। तो अपनी खुद की सेल्फ एनालिसिस हो रही है कि मैं इस टॉपिक के अंदर मुझे दिक्कत आ रहा है, राष्ट्रपति के जो चुनाव से संबंधित मामलों में समस्या है, तो इस प्रकार से आप अपने आप को देख सकते हो। तो उस टॉपिक पर थोड़ा सा ज़्यादा ध्यान देके उसको ठीक कर लो, बात खत्म, राइट। तो इस प्रकार से ये चीज़ें होनी चाहिए। ओके, तो आज का जो है ये सीरीज़ हमारी यहीं पर समाप्त है। आज की क्लास सीरीज़ तो आगे और चलेगी। Okay, so thank you so much, bye bye.